नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पीयूष और स्वागत है आपका Malwa Diary History चैनल पे। दोस्तों, हाल ही के दिनों में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस साढ़े छह मीटर ऊंचे और लगभग साढ़े चार मीटर चौड़े भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह यानी नेशनल एम्बलम का अनावरण किया गया है, जिसे भारत के निर्माणाधीन संसद भवन यानी सेंट्रल विस्टा की छत पर स्थापित किया गया है। साढ़े नौ हजार किलो कांसे से बनी इस प्रतीक चिन्ह का निर्माण Sunil Devere, Romiel Moses, Lakshman Vyas जैसे सौ से भी अधिक कलाकारों ने मिलकर किया है। इस प्रतिमा के निर्माण में लगभग नौ महीनों का समय लगा। इसे अलग-अलग तीन चरणों में औरंगाबाद, जयपुर तथा दिल्ली शहर में बनाया गया। इस प्रतिमा के निर्माण में H C P development planning and management limited की भी मदद ली गई। दोस्तों, हम इस टॉपिक पे वीडियो इसलिए बना रहे हैं क्योंकि जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस भारत के राष्ट्रीय प्रतीक का अनावरण किया एवं पूरे विधि विधान पूर्वक इसकी प्रतिष्ठा करी, तभी से ही विपक्षी दल इस भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह और इसकी प्रतिष्ठा करने में अपनाई गई प्रक्रिया को लेकर टीका टिप्पणी और विरोध करते आ रहे हैं। सबसे पहले एआईएमआईएम प्रमुख यानी ऑल इंडिया इत्तेहादुल मुस्लिमीन के असदुद्दीन ओवैसी ने यह कहा कि प्रधानमंत्री जी को इस प्रक्रिया करने का अधिकार प्राप्ति नहीं है। अगर कोई अनावरण या प्रतिष्ठा कर सकता है तो वो है लोकसभा स्पीकर। दोस्तों, यह इतना इंपॉर्टेंट नहीं था जितना कि दूसरा मुद्दा जो कि पूरे दिनों छाया रहा और जिसके लिए लोगों ने इतिहास के पन्ने फिर से पलटने चालू कर दिए थे। इसलिए मेरा इंटरेस्ट हुआ कि इस प्रतिमा के इतिहास से जुड़ा हुआ आपके सामने सच ला सकूं और आपको वास्तविकता बता सकूं। तो दोस्तों, लोग यही कह रहे हैं, यानी कि विपक्ष के लोग, कि इस प्रतिमा में जो सिंह, चार सिंह हैं जो ऊपर के चबूतरे पे बैठे हुए हैं, जो कि चारों दिशा की तरफ देख रहे हैं, इस सिंहों की जो भाव भंगिमा है वो बहुत ही ज्यादा आक्रामक यानी एग्रेसिव है। और जो ओरिजिनल भारत का एम्बलम है उसमें जो सिंह है उनकी भाव भंगिमाएं बड़ी शालीन है। तो दोस्तों, जब इस सवाल को लेकर इस प्रतिमा के मुख्य कलाकार Sunil Devere जी और Romiel Moses से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमने इस प्रतिमा में कुछ भी बदलाव नहीं किया गया है। जैसा भारत का राष्ट्रीय एम्बलम है हमने उसकी बड़ी ही गहराई से स्टडी करी और हमने ठीक वैसा ही इसका एक इनलार्ज फॉर्म यानी कि जो छोटे रूप से हमने बस इसको बड़ा करके सबके सामने प्रदर्शित किया है। हाँ, ये जरूर है कि हमने इसकी डिटेलिंग ज़्यादा अच्छे से करी है क्योंकि पुराने जो प्रतीक चिन्ह भारत में बने थे और जो ओरिजिनल भी था जहां से भारत के राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह बनने की प्रेरणा मिली, उसकी चर्चा मैं आपसे करूंगा थोड़ी देर के बाद। जहां से इसकी प्रेरणा मिली उसमें जो काम किया गया था उसमें ज़्यादा डिटेलिंग नहीं थी।
परंतु आज जो टेक्नोलॉजी है हमने उसके साथ इसमें ज़्यादा डिटेलिंग करी, इसलिए जो शेर के भाव है वह ज़्यादा उभर के आ रहे हैं। और उन्होंने मुख्य कारण यह बताया कि प्रधानमंत्री जी जब इस भारत के राष्ट्रीय प्रतीक का एक तरह से उद्घाटन यानी कि अनावरण कर रहे थे, तब जो भी फोटो क्लिक किए गए वह नीचे के एंगल से क्लिक किए गए, यानी कि नीचे से ऊपर की तरफ देखा गया, क्योंकि यह साढ़े छह मीटर ऊंची है। सोचिए कितनी ऊंची प्रतिमा है। तो जब इसके फोटो खींचे गए तो जो एंगल लगाया गया फोटो खींचने के लिए, उसके कारण शेरों के सिर्फ दांत, जो केनाइन दांत जो शेर के होते हैं बहुत नुकीले बड़े बड़े दांत होते हैं, सिर्फ वही दिखाई दे रहे हैं। अब दोस्तों सोचिए कि इतने बड़े शेर के दांत तो और भी बड़े बड़े दिखाई दे रहे हैं, तो इसके कारण उन्होंने कहा कि यह शेर ज्यादा एग्रेसिव लग रहा है। यह सिर्फ एक पर्सपेक्टिव का खेल है। उन्होंने कहा कि यदि आप इस शेर के एकदम मुख के सम्मुख कैमरा ले जाके या थोड़े ऊपर कैमरा ले जाके फोकस करेंगे तो यह आपको शेर इतने एग्रेसिव नहीं लगेंगे, वैसे वैसे ही लगेंगे ग्रेसफुल, जैसे कि भारत के ओरिजिनल एम्बलम में है। तो दोस्तों अब यह मुद्दा दिन भर चर्चा का विषय बना रहा, लोग लोगों ने इस पर अपने अलग-अलग विचार प्रकट किए। परंतु आइए अब हम देखते हैं कि ओरिजिनली इसे जो भारत का राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है इसकी प्रेरणा कहां से ली गई थी। लगभग सवा दो हजार साल पहले यानी कि ढाई सौ बीसी में सम्राट अशोक के द्वारा बनाए गए सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से ली गई है। इस स्तंभ की खोज सन 1905 में एक पुरातात्विक खुदाई के दौरान हुई थी। आज यह स्तंभ उत्तर प्रदेश के सारनाथ म्यूजियम में रखा गया है, जिसे आपको जाके जरूर देखना चाहिए। दोस्तों इस स्तंभ में वैसे तो पांच शेर है, जी हाँ, इस स्तंभ में पांच शेर है। चार शेर तो ऊपर की तरफ है जो कि एक दूसरे की तरफ पीठ करके खड़े हैं चार अलग-अलग दिशाओं में। और इस स्तंभ का जो आधार तल है उसमें चारों दिशाओं में अशोक चक्र बने हुए हैं, जिनमें चौबीस चौबीस तीलियां हैं। और दोस्तों इनमें के बीच में चार जानवर हैं। इन चार जानवरों में से है हाथी, घोड़ा, सांड या कुछ लोग बैल कहेंगे, सांड और एक और शेर, यानी कि इसमें टोटल पांच शेर है। मैंने कम्युनिटी पोस्ट में पूछा भी था तो उसका सही जवाब है कि इस भारत के प्रतीक चिन्ह में पांच शेर है। दोस्तों वैसे जो ओरिजिनली स्तंभ था जो कि 1905 में खुदाई के दौरान प्राप्त हुआ, पर उस समय यह टूट चुका था। वास्तविकता में जब इसका निर्माण किया गया था तो इन शेरों के बीच में एक दंड था और उसके ऊपर एक चक्र था और उस चक्र में बत्तीस तीलियां थी जो कि धम्म चक्र का प्रवर्तन का संदेश देती थी। यह कई तरह के संकेत और हमें संदेश देता है, जिसकी व्याख्या कुछ लोग इस तरह से कहते हैं कि यह न्याय का प्रतीक है, कुछ लोग कहते हैं कि यह धर्म का प्रतीक है, परंतु दोस्तों यह शांति का भी प्रतीक है। अब दोस्तों शेरों के द्वारा शांति कैसे?
दोस्तों, न्याय व्यवस्था को स्थापित करने के लिए न्याय का एक डर भी लोगों में होना चाहिए। और जो भारत का जो प्रतीक चिन्ह है, ओरिजिनली आप देखिए, ये सारनाथ स्थित जो हमारा प्रतीक चिन्ह है म्यूजियम में रखा हुआ, इसके दांत आप देखिए, इसका जबड़ा जो है खुला हुआ है। यह लगभग दहाड़ता सा प्रतीक हो रहा है। दहाड़ता हुआ नहीं तो लगभग यह कम से कम एकदम शांत मुंह बंद करके बैठा हुआ नहीं है। जिस तरह कुछ लोग दो इमेजेस पता नहीं वो कहाँ से लिए, बंद मुंह बंद मुंह शेर वाली, उससे जो अभी जो नया स्थापित किया गया उससे कंपेयर कर रहे हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। दोस्तों आप देखिए ना, ओरिजिनल में भी जो है इसमें भी शेर के आपको जो केनाइन दांत है, जो कि शेर को चीरफाड़ करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं, जिससे शेर अपने शिकार पे गिरफ्त बनाता है, यह दिख रहे हैं। तो दोस्तों यह दिख कर ही एक सामने वाले के मन में एक शेर की शक्ति का प्रतीक है। तो दोस्तों यह ग्रेसफुली होने के साथ कुछ हो सकता है कुछ लोगों को आक्रामक लग रहा हो, परंतु शेर का स्वभाव ऐसा ही होता है। तो दोस्तों हमारा ये जो नेशनल एम्बलम में जो शेर लगाए गए हैं, इन्हें वही प्रेरणा के साथ लगाया गया है और यह आज के आज के उभरते हुए भारत का प्रतीक है, जो कि तेजी से दुनिया में अपनी पैठ बना रहा है, जिसे आज पूर्व से भी खतरा है, पश्चिम से भी खतरा है। पूर्व में भी एक शक्तिशाली देश है जो कि अपनी एक्सपांशन की संभावनाओं को तलाश कर रहा है और अलग-अलग तरीके, नित्य नए रोज अलग तरीके अपना रहा है कि किस तरह से हमारी इकोनॉमी को दबाया जाए। और एक हमारा भारत से ही अलग हुआ हुआ देश है, जिसका तो उद्देश्य यही है कि कैसे चाहे खुद वह कितना बर्बाद हो जाए, परंतु भारत को बर्बाद वह देखना चाहता है। तो दोस्तों यह संदेश हमारा नेशनल एम्बलम, इस में मेरे ये मेरे निजी विचार है कि इस एम्बलम से यह भी संदेश जा रहा है कि अब भारत है, अब किसी से डरेगा नहीं। यह सोने की चिड़िया नहीं है, यह सोने का सिंह है। यही संदेश मुझे तो इस भारत के राष्ट्रीय प्रतीक को देखकर मिल रहा है। दोस्तों आप भी अपने विचार कमेंट बॉक्स में रखिएगा। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।